Hello students, I hope you like my videos. If you like my videos then please like, share and subscribe. आज हम क्लास इलेवेंथ एनसीईआरटी की एक्सरसाइज 3.2 के क्वेश्चन 6 टू 10 सॉल्व करेंगे। उससे पहले हम थोड़ा सा क्वाड्रेंट के फॉर्मूलों को समझ लेते हैं। देखिए, उन क्वेश्चंस में हमें अब हमें ऐसे एंगल्स की वैल्यू फाइंड आउट करनी होगी जो हमारे पास ट्रिग्नोमेट्रिक टेबल में नहीं दिए हुए होते थे। जैसे हमारे पास हमने क्लास टेंथ और इलेवंथ में पढ़ा था कि साइन जीरो की वैल्यू होती है साइन थर्टी, फोर्टी फाइव, सिक्सटी और नाइन्टी, लेकिन नाइन्टी से ऊपर अगर कोई एंगल आ जाता है तो उसकी वैल्यू कैसे फाइंड आउट होगी ये हमें नहीं पता है। आज हम उसी बारे में सीखेंगे कि अगर हमारे पास एंगल 90 से बड़ा आ जाए, चाहे वो 360 डिग्री से ही बड़ा हो जाए। अगर 360 डिग्री, देखिए मैंने कहा था कि 360 डिग्री कितना एंगल होता है, कंप्लीट राउंड को हम 360 डिग्री के एंगल को बोलते हैं। अगर उससे भी ज्यादा एंगल हो जाता है, मान लीजिए मेरे पास एंगल आता है 765, उसकी वैल्यू फाइंड आउट करनी है, उसका मान क्या होगा, तो हमें क्वाड्रेंट के फॉर्मूलों की जरूरत पड़ती है। देखिए इस इकलौते डायग्राम से 54 फॉर्मूले जनरेट होते हैं। 54, ध्यान रखेंगे, अगर ये डायग्राम समझ में आ जाएगा तो आप 54 फॉर्मूलेज को आपको लर्न करने की कोई जरूरत नहीं पड़ेगी। बस दिमाग में एक बार इस डायग्राम को ध्यान रखें और तुरंत से फॉर्मूला वो अप्लाई हो जाएगा। देखिए फिर से एक बार मैं बता देता हूं आपको क्या था। हमारे पास एक क्वाड्रेंट था, हमारे पास इसको फर्स्ट क्वाड्रेंट बोलते हैं, इसको सेकंड, ये थर्ड, ये फोर्थ। हमने चार तीन सौ साठ डिग्री को चार बराबर बराबर भागों में बांटा है। 90 90 डिग्री के हमने चार इसके हिस्से किए थे, जिनको हम फर्स्ट, सेकंड, थर्ड और फोर्थ क्वाड्रेंट में बोलते हैं। फर्स्ट क्वाड्रेंट की हमारी प्रॉपर्टी थी कि इसमें जितने भी टी रेशियोज होंगे वो सभी के सभी पॉजिटिव होते थे। जो सेकंड क्वाड्रेंट है उसमें साइन और कोसेक पॉजिटिव होते हैं, और जो थर्ड क्वाड्रेंट है टेन और कोट, और फोर्थ क्वाड्रेंट में कोस और सेक हमारे पास पॉजिटिव होते थे, बाकी सब नेगेटिव होंगे। यहां पर यह है 0 से 90, 90 से 180, 180 से 270 और 270 से 360, कंप्लीट राउंड हो जाता है। फिर हमारे पास जो ये लाइन थी 90 की, 90 और 270 की, ये लाइन कैसी थी, ये चेंज की थी, मतलब ये टी रेशियो के मान को चेंज कर देगी, साइन को कोस में चेंज कर देगी, कोस को साइन में। ऐसे ही ये जो लाइन होगी 180 की, 180, 0 और 360, ये जो कंप्लीट लाइन है ये नो चेंज की होती है। अगर इसमें साइन कोस टेन आ जाते हैं तो उनके मान एज इट इज वही रहेंगे। अब देखिए बनते कैसे हैं। आपने क्लास टेंथ में फॉर्मूले पढ़े होंगे कि हमारे पास को फॉर्मूला आता था कि साइन माइनस एक्स बराबर माइनस साइन एक्स होता था। अब वहां पर यह बताया नहीं जाता था कि कैसे, तो आज मैं ये बताऊंगा कि साइन माइनस एक्स बराबर माइनस साइन एक्स कैसे आया था। देखिए यहां पर देख लेते हैं, मैंने कुछ एक टेबल बनाई है आपके लिए, उसी में हम समझने की कोशिश करेंगे। देखिए सबसे पहले कन्वर्जन समझ लेते हैं कि साइन कोस में चेंज होगा और कोस साइन में चेंज होगा, ये ध्यान रखेंगे आप। ऐसे ही टेन कोट में चेंज होगा और कोट टेन में चेंज हो जाएगा, कोसेक सेक में चेंज होगा और सेक कोसेक में चेंज होगा। अब हमारे पास पहले सबसे बात बात करते हैं जीरो डिग्री के लिए। हम जितने भी ये एंगल हैं सभी के लिए फॉर्मूले बनते हैं, जीरो डिग्री के लिए भी, नाइन्टी के भी और वन एट्टी, थ्री सिक्सटी और ये टू सेवेंटी सभी के फॉर्मूले बनते हैं। तो पहले जीरो डिग्री की बात करें। देखिए हमारे पास एक फॉर्मूला था साइन ज़ीरो माइनस एक्स, अब हम बहुत सी बार ज़ीरो नहीं भी लिखते हैं तो उसका डायरेक्टली साइन माइनस एक्स भी लिखा जा सकता है, लेकिन मतलब वही है। अब देखिए साइन ज़ीरो माइनस एक्स का मतलब क्या हुआ, ज़ीरो डिग्री मेरे पास एक ये एंगल हुआ, यानी कि ज़ीरो डिग्री की लाइन मेरे पास ये रही। अब देखिए मैं इस ज़ीरो में से कुछ एंगल, ये एक्स क्या है, एक छोटा एंगल है, एक्यूट एंगल है, जो मैं इस ज़ीरो में से माइनस कर रहा हूं। अब अगर मैं ज़ीरो में से माइनस करूंगा, हमने कहा पॉजिटिव डायरेक्शन हमारा ये है, ये हमारा पॉजिटिव डायरेक्शन है, तो नेगेटिव डायरेक्शन क्या हो जाएगा, ये इसका अपोजिट हो जाएगा। तो अगर मैं ज़ीरो में से माइनस करता हूं तो मैं कहां आऊंगा, नीचे फोर्थ क्वाड्रेंट में पहुंच जाऊंगा, नीचे आ जाएंगे। तो हम कहां जाएंगे, फोर्थ क्वाड्रेंट में आ जाएंगे। अगर मैं ज़ीरो में से कुछ भी माइनस करूंगा तो मैं नीचे आ जाऊंगा। और देखिए नीचे की प्रॉपर्टी देखते हैं, ये नीचे कौन सा क्वाड्रेंट है हमारे पास, फोर्थ क्वाड्रेंट है। और इसकी प्रॉपर्टी क्या है कि यहां पर कोस और सेक तो पॉजिटिव होंगे, लेकिन इसके अलावा सबके सब क्या होंगे, नेगेटिव होंगे। तो सबसे पहले मुझे बात क्या पता चली कि साइन ज़ीरो माइनस एक्स कहां जाता है, फोर्थ क्वाड्रेंट में, और फोर्थ क्वाड्रेंट में इसकी वैल्यू क्या होगी, नेगेटिव की होगी, क्योंकि साइन वहां पर नहीं लिखा हुआ है। अब बात करते हैं ये लाइन का नेचर कैसा है। इस लाइन का नेचर देखो क्या लिखा हुआ है मैंने, नो चेंज है, यानी कि साइन साइन ही रहेगा, तो ये आ जाएगा साइन एक्स। तो देखिए साइन ज़ीरो माइनस एक्स मेरे पास माइनस साइन एक्स मिला है मुझे इस टाइप से। फिर नेक्स्ट देखते हैं कोस ज़ीरो माइनस एक्स या कोस माइनस एक्स। अब देखिए कोस ज़ीरो में से माइनस किया, ज़ीरो में से माइनस किया, फिर से मैं फोर्थ क्वाड्रेंट में आ गया। फोर्थ में देखिए कोस पॉजिटिव है, अब अगर कोस पॉजिटिव है तो यहां पर हमारे पास पॉजिटिव का साइन आ गया। फिर देखते हैं कि ये लाइन कौन सी है, ये ज़ीरो वाली लाइन कौन सी है, नो चेंज की, यानी कि कोस कोस ही रहेगा। तो देखिए साइन माइनस एक्स हमारे पास माइनस साइन एक्स हुआ और कोस माइनस एक्स हमारे पास प्लस कोस एक्स हुआ। इसी टाइप से मैं बाकी के जो बचते हमारे चार ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज हैं, मैं उनकी वैल्यूज भी फाइंड आउट कर सकता हूं। नेक्स्ट देखते हैं हम पाई बाय टू के लिए। देखिए पाई बाय, देखिए जीरो प्लस को हमने नहीं सॉल्व किया क्योंकि जीरो प्लस करने से कोई फायदा नहीं है, फर्स्ट क्वाड्रेंट में आएगा तो उसमें कोई चेंज नहीं होता। अदरवाइज हम हर एंगल के लिए प्लस और माइनस दोनों लेंगे, पाई बाई टू माइनस और pi by two plus, pi minus pi plus, ऐसे ही सबके लिए लेंगे, लेकिन जीरो को छोड़ देंगे। जीरो प्लस में कोई फायदा नहीं होता है, अगर आप जीरो किसी में जोड़ देंगे तो उसको कोई प्रभाव नहीं पड़ता, लेकिन माइनस करने से पड़ता है। देखिए अब हम बात करते हैं पाई बाई टू माइनस की, तो sine pi by two sine pi by two minus x. अब sine pi by two minus x, सबसे पहले आपको क्या देखना कि ये कौन से क्वाड्रेंट में जाता है। 90 हमारे पास पाई बाई टू ये रहा, अगर पाई बाई टू में से माइनस करूंगा तो मैं फिर से अपोजिट डायरेक्शन में आ गया, इधर आ गया, तो ये कौन सा मेरे पास क्वाड्रेंट मिलता है मुझे, फर्स्ट क्वाड्रेंट। और देखिए फर्स्ट क्वाड्रेंट की प्रॉपर्टी क्या है कि यहां पर सभी के सभी क्या होंगे, पॉजिटिव होंगे, ऑल पॉजिटिव मिलेंगे वैल्यूज। तो साइन ये pi by two minus x positive हुआ, और देखिए लाइन कैसी है, ये चेंज की है, तो ये sine pi by two minus x हमारे पास कोस एक्स बन जाएगा, क्योंकि मैंने बताया कि साइन किस में चेंज होगा, कोस में चेंज होगा।
ऐसे ही cos pi by two minus x की बात करें, अब देखिए पाई बाई टू में से माइनस किया तो फिर से फर्स्ट क्वाड्रेंट में आऊंगा, फर्स्ट में आऊंगा सभी पॉजिटिव है, ये पॉजिटिव आ जाएगा। और लाइन कैसी है, ये चेंज की है, तो कोस किसमें चेंज होगा, साइन में चेंज होएगा, तो ये हमारे पास साइन एक्स आ गया। ऐसे ही मैं रेस्ट ऑफ फाइंड आउट कर सकता हूं। अब पाई बाई टू प्लस के लिए बात करते हैं। अगर मैं पाई बाई टू में कुछ एंगल ऐड कर देता हूं तो मैं कहां जाऊंगा, सेकंड क्वाड्रेंट में आ जाऊंगा। और सेकंड में हमारे पास पॉजिटिव कौन है, साइन और कोसेक। अब देखिए sine pi by two plus x कहां आए हम, सेकंड क्वाड्रेंट में। सेकंड में ये साइन, देखिए साइन है और साइन यहां पर पॉजिटिव है तो ये पॉजिटिव आ गया। फिर ये लाइन कैसी है, ये चेंज की है, तो ये क्या बन जाएगा, कोस एक्स बन जाएगा। तो देखिए हमें सिर्फ दो चीजें ध्यान रखनी है, सबसे पहला वो किस क्वाड्रेंट में गया, सेकंड उस लाइन का नेचर क्या है, जिस एंगल पर वो लाइन टिकी हुई है। फिर सेकंड बात करते हैं cos pi by two plus x की। अब देखिए cos pi by two plus x है, फिर से मैं सेकंड क्वाड्रेंट में आया, सेकंड में कोस नेगेटिव होता है क्योंकि यहाँ कोस नहीं लिखा हुआ है तो कोस नेगेटिव आ गया। और लाइन कैसी है, ये चेंज की है, तो ये कोस का साइन एक्स बन गया। ऐसे ही हम बाकी के लिए निकाल सकते हैं। ऐसे ही हम बात करें पाई माइनस एक्स के लिए, पाई माइनस एक्स, अब देखिए पाई में से कुछ माइनस करूंगा तो फिर से मैं नेगेटिव डायरेक्शन में आया और कहां आ गया, सेकंड क्वाड्रेंट में। तो देखिए साइन पाई माइनस एक्स और साइन यहां पर है पहले से, इसका मतलब पॉजिटिव रहा होगा। अब सेकंड क्वाड्रेंट में आए हैं, हमारे पास पॉजिटिव मिल गया। लाइन का नेचर देख लो, लाइन का नेचर कैसा है, नो चेंज का है, यानी कि साइन साइन ही रहेगा। फिर बात करते हैं कोस की, कोस 180 माइनस थीटा, तो 180 में से माइनस करूंगा, सेकंड में आया, सेकंड में देखिए कोस नेगेटिव है, कोस यहां पर नहीं है तो नेगेटिव हो गया। और लाइन कैसी है, नो चेंज की, यानी कि कोस कोस एक्स ही रहा। फिर बात करते हैं पाई प्लस एक्स के लिए। अब देखिए पाई में कुछ ऐड करेंगे, यहां कुछ ऐड करूंगा तो मैं कहां आऊंगा, थर्ड क्वाड्रेंट में। थर्ड क्वाड्रेंट में आऊंगा तो देखिए यहां पर मेरे पास टेन और कॉट पॉजिटिव है, बाकी सब नेगेटिव है। तो sine pi plus x, sine pi plus x कहां आया, थर्ड क्वाड्रेंट में, और थर्ड में वो क्या हुआ, नेगेटिव हुआ, तो नेगेटिव आ गया। फिर इस लाइन का नेचर देखते हैं, लाइन कैसी है, ये नो चेंज की, यानी कि साइन साइन एक्स रहा। फिर कोस पाई प्लस एक्स की बात करें तो ये भी थर्ड क्वाड्रेंट में आया और थर्ड में कोस भी नेगेटिव होता है तो नेगेटिव आ गया। लाइन नो चेंज की है तो cos x as it is रहा। अब आगे चलते हैं three pi by two minus के लिए। अब यहां पर आ गए हम थ्री पाई बाई टू माइनस के लिए। अब देखिए थ्री पाई बाई टू से माइनस करूंगा तो फिर से मैं थर्ड क्वाड्रेंट में आ जाऊंगा और थर्ड में आऊंगा तो यहां पर क्या है, टेन और कोट पॉजिटिव है, बाकी सब नेगेटिव है। तो sine three pi by two minus x minus का आ गया। और लाइन कैसी है, ये चेंज की है, यानी कि साइन कोस में चेंज हो जाएगा। ऐसे ही हम कोस का चेक कर सकते हैं, ये हमारे पास माइनस का साइन एक्स आएगा। Next three pi by two plus x के लिए। अब देखिए थ्री पाई बाई टू में कुछ ऐड करूंगा तो मैं कहां आऊंगा, फोर्थ क्वाड्रेंट में, और फोर्थ में हमारे पास कोस और सेक पॉजिटिव है, बाकी सब नेगेटिव है। तो साइन वाली लाइन हमारी कैसी हो जाएगी, नेगेटिव की, और ये लाइन कैसी है, ये चेंज की है, यानी कि ये फिर से हमारे पास कोस एक्स हो गया माइनस का। फिर cos three pi by two plus x की बात करें, कोस यहां पर पॉजिटिव है तो पॉजिटिव आ जाएगा, और लाइन कैसी है, ये चेंज की, तो ये साइन एक्स हो गया।
अब बात करें टू पाई माइनस एक्स की, तो टू पाई मैं से फिर से माइनस करूंगा तो मैं फिर से देखिए फोर्थ में आया, तो देखिए जीरो माइनस हुआ या टू पाई माइनस हुआ, आया मैं फोर्थ में ही, दोनों से लगभग एक जैसी बात हो जाएगी, बस एंगल का हमारे पास डिफरेंस आता है, जहां पर बड़ा एंगल होगा वहां पर मैं टू पाई का यूज करूंगा। तो टू पाई माइनस एक्स हमारे पास आया, मैं कहाँ आऊंगा फोर्थ में, और लाइन कैसी है ये नो चेंज की, तो ये मेरे पास माइनस का साइन एक्स हो जाएगा, और कोस यहाँ पर पॉजिटिव होता है और ये लाइन हमारे पास नो चेंज की है तो ये प्लस का कोस एक्स हो जाएगा। ऐसे ही प्लस के लिए बात करें टू पाई प्लस एक्स, अब देखिए टू पाई में कुछ ऐड करूंगा, छोटा एंगल ऐड करूंगा तो वो कहाँ जाएगा फर्स्ट क्वाड्रेंट में, और फर्स्ट में सभी के सभी पॉजिटिव होते हैं और ये लाइन नो चेंज की है, तो यानी कि sine two pi plus x sine x रहेगा, cos two pi plus x cos x रहेगा। इस टाइप से ये हमारे पास चौवन फॉर्मूले बनते हैं जो इस अकेले डायग्राम से बनाए जा सकते हैं अगर ये डायग्राम समझ में आ जाए। आई होप मेरी कि आपको ये डायग्राम बहुत हद तक समझ में आया होगा। फिर भी अगर कोई प्रॉब्लम रहती है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएं, मैं इसको आगे आपको फिर से एक बार बताने की कोशिश करूंगा। अब हम बात करते हैं इसी एक्सरसाइज के Question Number 3.2 से Question Number 6 और 10 की बात करते हैं। देखिए यहाँ Question Number 6 में क्या कहा है, हमारे पास वैल्यू फाइंड आउट करनी है साइन 765 डिग्री की। अब देखिए साइन 30 की वैल्यू मुझे पता है, 90 की पता है, 180 की पता है, लेकिन साइन 765 की वैल्यू निकालना ये थोड़ा सा प्रॉब्लम है। ध्यान रखेंगे, बहुत ईजी चीज है। जब भी एंगल हमारे पास, देखिए मैंने क्या बताया था कि कंप्लीट एंगल 360 डिग्री का होगा। अगर 360 डिग्री से ज्यादा डिग्री का एंगल मुझे गिवन है तो वो एंगल ज्यादा नहीं है, बस वो नंबर ऑफ राउंड्स है कि उसने ज्यादा राउंड ले रखे हैं उस कंप्लीट एंगल के। तो मुझे फाइंड आउट करना है कि इसने कितने राउंड लिए हैं 360 डिग्री के। वो मुझे कैसे पता चलेगा? अगर मैं 360 डिग्री से 765 को डिवाइड करता हूं तो मेरा टेबल 2 टाइम्स चलेगा और ये मेरे पास, अ, थर्टी सिक्स इंटू सेवेंटी टू तो सेवन हंड्रेड ट्वेंटी आया। यहां माइनस करता हूं तो 5 बचेगा और ये 4। देखिए मतलब क्या रहा, मतलब ये रहा कि ये जो 765 डिग्री का एंगल था इसका क्या था कि इसने एक कंप्लीट राउंड लगाया, फिर एक और कंप्लीट राउंड लगाया, दो राउंड हो गए, और उसके बाद कितना रिमाइंडर बचता है 45। 45 कहां होगा, फर्स्ट क्वाड्रेंट में तो रहा होगा यहीं कहीं पर। तो यानी कि इसकी फाइनल पोजीशन क्या है, वो फर्स्ट क्वाड्रेंट है और यही मुझे चाहिए। तो देखिए हम इसको लिख कैसे सकते हैं, साइन टू इंटू थ्री सिक्सटी, देखिए दो राउंड लगाए इसने थ्री सिक्सटी डिग्री के, ये मुझे पता चलता है, प्लस 45 डिग्री बचता है। ध्यान रखेंगे, फिर से समझ लें, 360 डिग्री के इसने दो चक्कर लगाए और 45 डिग्री मेरे पास एंगल और बच जाता है। तो ये मेरे पास इसकी नोटिफिकेशन हुई, मैं इसको डिटेल में ऐसे लिख सकता हूं। तो two into three sixty plus forty five. अब देखिए, अब हमारे पास ये फॉर्मूले आ गए। यहां पर ये 2 ये कांस्टेंट है, अब ये सिर्फ इसका नंबर ऑफ राउंड है, ये सिर्फ नंबर ऑफ राउंड्स बताता है, बाकी इसका कोई यूज नहीं है। अब आप इस 2 को भूल जाएं। अब देखिए 360 प्लस थीटा, 360 प्लस थीटा क्या होता है? साइन थीटा के बराबर होता है। मैंने कहा कि टू पाई में अगर मैं कुछ जोड़ूँगा तो मैं कहाँ होऊँगा? फर्स्ट क्वाड्रेंट में। और फर्स्ट क्वाड्रेंट में सभी के सभी टी रेशियोज पॉजिटिव होते हैं। और ये लाइन कैसी है 360 वाली? ये नो चेंज की है। अब अगर नो चेंज की लाइन है तो साइन साइन ही रहेगा और हमारे पास थीटा आ गया, यानी कि 45 आया। और साइन 45 की वैल्यू वन अपॉन रूट टू। तो साइन 765 वैल्यू वन अपॉन रूट टू हो गई, हमारा आंसर आ गया। Now question number seven, cosec minus के 1410 डिग्री दिए हुए हैं। अब देखिए जहाँ नेगेटिव आ जाए वहाँ थोड़ा सा ध्यान रखेंगे। नेगेटिव का मतलब क्या हुआ, मैंने पहले बताया था कि अगर एंगल नेगेटिव में दिया हुआ है तो वो सिर्फ और सिर्फ ये डिनोट करता है कि एंगल का जो डायरेक्शन है वो अपोजिट है। उसने अपोजिट डायरेक्शन में हमारे राउंड लगा रखे हैं, इसलिए वो नेगेटिव दिखा रहा है। तो मुझे क्या करना है कि जिसका डायरेक्शन नेगेटिव डायरेक्शन में है उसको मुझे पॉजिटिव डायरेक्शन में करने हैं कन्वर्ट। तो उसके लिए क्या करना होगा, अब देखिए जैसे हमने पहले भी क्लास एट सेवन में किया है कि अगर माइनस को पॉजिटिव में कन्वर्ट करना है तो मुझे इसको डिवाइड करने के लिए 360 से डिवाइड करूँगा तो मैं इसमें थोड़ा सा एक नंबर और एक्स्ट्रा टेबल अगर चला देता हूँ तो ये पॉजिटिव में कन्वर्ट हो जाएगा। देखिए अगर मैं 360 से डिवाइड करते हैं इस माइनस के 1410 डिग्री को, तो हमारे पास जो टेबल चलेगा वो अगर मैं यहाँ पर फोर टाइम टेबल चलाऊं तो ये हो जाएगा four zero four six twenty four का फोर टू और फोर थ्री जा ट्वेल्व और ट्वेल्व टू फोर्टीन ये आ जाएगा। अब देखिए अगर इस 1440 में से 1410 को माइनस करूँगा तो मेरे पास 30 डिग्री बचता है। देखिए मैंने क्या किया कि एक नंबर एक्स्ट्रा टेबल चला, नेगेटिव में ध्यान रखेंगे, एक नंबर एक्स्ट्रा टेबल चलाएँगे तो उससे क्या होगा, वो डायरेक्शन उसका पॉजिटिव में बदल जाएगा। अब देखिए इसको मैं लिख सकता हूं कोसक माइनस चौदह सौ दस डिग्री बराबर कोसक माइनस चौदह सौ दस प्लस चौदह सौ चालीस या फोर इंटू थ्री सिक्सटी, वो बात एक ही है, फोर इंटू थ्री सिक्सटी लिखूं या मैंने थ्री सिक्सटी फोर से मल्टीप्लाई करके चौदह सौ चालीस यहां पर लिख दिया है। अब देखिए इसमें से इसको माइनस करेंगे तो मेरे पास प्लस का थर्टी बचेगा। तो देखिए कोसक माइनस चौदह सौ दस बराबर कोसक तीस और कोसक तीस की वैल्यू टू होती है और यही मेरा आंसर आया। Now question number eight, tan nineteen pi upon three. अब देखिए यहाँ पर एंगल आया रेडियन में, इससे पहले हमारे पास डिग्री में था, अब रेडियन में आ गया। तो अगर एंगल मेरे पास डिग्री में दिया हुआ है तो मैं डिग्री में ही सॉल्व करूँगा, अगर एंगल मेरे पास रेडियन में दिया हुआ है तो मुझे रेडियन में ही सॉल्व करना है, ये ध्यान रखेंगे। हाँ, अपने रफ वर्क के लिए आप उसको डिग्रीज को रेडियन में कन्वर्ट कर सकते हैं, रेडियन को डिग्री में कन्वर्ट कर सकते हैं, वो जैसा आपको समझ में आए वैसे, लेकिन सॉल्व करने के लिए जैसे मेथड दिया वैसा ही सॉल्व करना पड़ेगा। तो tan nineteen pi upon three, अब चेक करता हूँ पहले तो ये एंगल है कितनी डिग्री का। अब देखिए नाइनटीन पाई अपॉन थ्री की मल्टीप्लाई करूंगा वन एट्टी अपॉन पाई से, रेडियन को डिग्री में बदलने के लिए, पाई से हमारा पाई कैंसिल हो जाएगा, थ्री से सिक्स वन एट्टी कैंसिल होगा सिक्सटी टाइम, और सिक्सटी की मल्टीप्लाई नाइनटीन से करेंगे तो वन वन फोर जीरो, ग्यारह सौ चालीस डिग्री का एंगल मुझे मिला। अब अगर ग्यारह सौ चालीस डिग्री का एंगल है तो मुझे फिर वही थ्री सिक्सटी से डिवाइड करना पड़ेगा 1140 डिग्री को। अब देखिए मेरा थ्री टाइम टेबल इसमें चलेगा और ये तीन जीरो, तीन छह अट्ठारह, एक और तीन तीन और एक दस, ये एक हज़ार अस्सी बनता है और इसमें से अगर माइनस करूँगा तो साठ मेरा माइनस आता है। तो मैं tan nineteen pi upon three को लिख सकता हूँ tan three into three sixty plus sixty. ये लिखना नहीं है आपको, ये मैंने सिर्फ करके दिखाया है, ये लाइन का यूज आपको नहीं करना है, ये सिर्फ यहाँ पर पहले क्वेश्चन में करके बताया है, इसके अलावा आपको आगे से रेडियन में ही लिखना है। तो क्या लिखेंगे, देखो थ्री इंटू थ्री सिक्सटी मतलब two pi plus sixty degree, sixty degree को अगर मैं रेडियन में कन्वर्ट करूँगा तो कितना होगा, sixty into pi upon one eighty, तो ये थ्री, तो पाई अपॉन थ्री। सिंपल आप दिमाग में कर सकते हैं, जिस एंगल को भी कन्वर्ट करना होगा उसकी मल्टीप्लाई पाई अपॉन वन एट्टी से करो और सॉल्व करके वैल्यू लिख सकते हो। तो सिक्सटी हमारे पास पाई अपॉन थ्री आ गया। अब देखिए फिर से यही फॉर्मूला बना फोर्थ क्वाड्रेंट का, क्या था कि tan two pi plus x कौन से क्वाड्रेंट में जाएगा, फर्स्ट क्वाड्रेंट में। देखिए 60 डिग्री है, फर्स्ट क्वाड्रेंट में आएगा क्योंकि फर्स्ट क्वाड्रेंट हमारा जीरो से 90 है, 90 से छोटा एंगल है तो फर्स्ट क्वाड्रेंट में आ गया। तो टू पाई प्लस एक्स हो गया, फर्स्ट क्वाड्रेंट में आ गया, और फर्स्ट क्वाड्रेंट सभी पॉजिटिव होते हैं, लाइन नो चेंज की होती है, तो टेन एक्स यानी कि टेन पाई अपॉन थ्री, और टेन पाई अपॉन थ्री यानी कि टेन साठ, टेन साठ की वैल्यू रूट थ्री होती है। ये हमारा आंसर आ गया। Now question number nine, nine में देखें हमारे पास क्वेश्चन है sine minus eleven pi upon three. अब देखिए फिर से नेगेटिव एंगल आ गया, तो नेगेटिव एंगल है तो इसको पॉजिटिव में कन्वर्ट करना होगा। पहले देख लेते हैं कितने डिग्री का एंगल है ये। तो इलेवन पाई अपॉन थ्री की मल्टीप्लाई वन एट्टी अपॉन पाई से की, तो पाई से पाई कैंसिल हुआ, थ्री से ये सिक्सटी, और सिक्सटी की मल्टीप्लाई इलेवन से करेंगे तो सिक्स हंड्रेड सिक्सटी। तो ये हमारे पास एंगल आ गया, 660 डिग्री का एंगल मिला है। अब 660 डिग्री के एंगल को पॉजिटिव में कन्वर्ट करने के लिए मुझे 360 से इसको डिवाइड करूंगा तो मुझे टू टाइम टेबल चलाना पड़ेगा और ये हमारे पास पॉजिटिव में कन्वर्ट हो जाएगा। तो क्या लिख सकता हूं मैं इसको, माइनस का eleven pi upon three plus four pi. Four pi मतलब देखो मैंने टू टाइम टेबल चलाया है ना, टू टाइम टेबल चलाया थ्री सिक्सटी का, तो थ्री सिक्सटी यानी कि टू पाई, तो two pi into two four pi, तो ये फोर पाई हो गया। अब देखिए फोर पाई में अगर इसको माइनस कर देता हूं या प्लस करने की बात करें अगर हम, तो हमारे पास एलसीएम लेंगे तो फोर थ्री या ट्वेल्व, ट्वेल्व माइनस इलेवन वन, यानी कि पाई अपॉन थ्री हमारे पास बचता है। और लाइन ये नो चेंज की है क्योंकि ये फर्स्ट क्वाड्रेंट में जाएगा, sine two pi plus theta. अब टू पाई में कुछ ऐड करूंगा तो मैं फर्स्ट क्वाड्रेंट में जाऊंगा और वहां पर लाइन पॉजिटिव की बन जाएगी, और पॉजिटिव की बनेगी तो हमारे पास साइन पाई अपॉन थ्री आएगा, और साइन पाई अपॉन थ्री की वैल्यू रूट थ्री अपॉन टू होती है। ऐसे ही question number ten, cot minus fifteen pi upon four. अब देखिए फिफ्टीन पाई अपॉन फोर को बदल लेते हैं तो हमारे पास बदलने पर एंगल आया सिक्स हंड्रेड सेवेंटी फाइव का आया है। अब ये सेम वही एंगल हो गया, सिक्स हंड्रेड सिक्सटी हो गया, सिक्स हंड्रेड सेवेंटी फाइव हो गया, तो टू टाइम्स टेबल यहाँ भी चलेगा, टू टाइम टेबल वहां पर भी चला था, तो यहाँ पर भी टू टाइम टेबल चलाऊंगा तो फोर पाई बनता है। अब फोर पाई ये फिर से फर्स्ट क्वाड्रेंट में जाएगा क्योंकि अगर फोर पाई में से इसको माइनस करूंगा तो पाई अपॉन फोर आएगा। देखिए चार चौक सोलह और सोलह में से पंद्रह जाएंगे तो हमारे पास पाई बचेगा, पाई अपॉन फोर, और पाई अपॉन फोर एंगल होता है 45 डिग्री का, पाई अपॉन फोर 45 होता है, तो ये आया कोट 45 यानी कि पाई अपॉन फोर, और कोट 45 की वैल्यू 1 होती है। ये हमारा आंसर आ गया। आई होप आपको ये टॉपिक समझ में आया होगा। इस टॉपिक को और ज़्यादा अच्छे से समझने के लिए आपको ध्यान रखना है कि जो क्वाड्रेंट के फॉर्मूले मैंने अभी समझाए आपको, वो जितने चौवन फॉर्मूले बनते हैं वो 54 के 54 फॉर्मूले आपको रिटर्न करने हैं, लिखने हैं बैठ के। जैसे ही आप उन फॉर्मूले को सही से लिख देंगे आपको डायग्राम पूरी तरीके से समझ में आ जाएगा और ये क्वेश्चन एकदम से क्लियर हो जाएंगे। अदरवाइज ये क्वेश्चन आप याद नहीं कर सकते, क्योंकि कोई फॉर्मूला चौवन फॉर्मूले ऐसे याद नहीं किए जा सकते। उसका सबसे अच्छा तरीका यही है कि उस डायग्राम को समझें, वीडियो को बार-बार देखें और इन फॉर्मूलों को एक बार फिर से अपनी कॉपी में लिख लें। Thank you for watching.